नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, हरियाणा पुलिस की एक पुरानी भर्ती है, उससे संबंधित एक और नई खबर आई है। उसके ऊपर भी अभी तलवार लटक गई है और उस भर्ती का भी रिजल्ट दोबारा से आएगा। और कितने ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी नौकरी जाने का चांस है, खतरा है और क्यों नौकरी जाएगी, विद प्रूफ आपको मैं सारी चीज़ें डिटेल से इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, जितने भी साथी इस चैनल पर नए हैं और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करने से और चैनल को सब्सक्राइब करने से आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और कुछ साथी एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा आपको, बार बार कमेंट करते हैं HSSC CET भर्ती के बारे में। कोई कहता है मेरा सत्तर नंबर है, अस्सी नंबर है, एक्चुअल में है या नहीं जो भी है, इतने इतने नंबर वाले भी कमेंट करते हैं और ये बोलते हैं मेरा इस भर्ती में नंबर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। कोई करता है नब्बे नंबर पे, ठीक है, कोई पचपन साठ या बीच में है, कोई मतलब रिस्क वाली जगह पे है, वो कमेंट करे चल भी जाता है। कोई कमेंट करेगा जी मेरे सैंतालीस नंबर है, अड़तालीस नंबर है, क्या मेरा हो जाएगा कि नहीं। तो इस पॉइंट पे आप सभी को पता है कि चांस है या नहीं है, तो इस चीज़ के लिए आप एक्स्ट्रा कमेंट ना करें। हाँ, जहाँ पे आपको डाउट लगता है वहाँ कमेंट करें। कुछ लोग हैं जैसे कि मज़े लेने वाली बात भी हो जाती है। एक कमेंट मेरे पास आया हुआ था जी अस्सी नंबर बना रहे जी एक्स्ट्रा नंबर मिला के, क्या मेरा जेई भर्ती में आ जाएगा कि नहीं। सिंपल सी बात है, इतने नंबर या तो किसी के है नहीं, और अगर इतने नंबर आ गए तो उसको पूछने की ज़रूरत नहीं है। जिसके इतने नंबर बन रहे हैं, सत्तर से प्लस बन रहे हैं, वो अपनी तैयारी में जुटे हुए हैं, वो इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। अब मैं लेके चलता हूँ आपको जो न्यूज़ क्या आई है वो दिखा देता हूँ। तो न्यूज़ देख लीजिए क्या है, सैकड़ों कांस्टेबलों की नौकरी पर लटकी तलवार। दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा, एक 2019 में भर्ती हुई थी इसकी, हरियाणा पुलिस की कांस्टेबल की भर्ती। तो उसमें बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने एक्स्ट्रा नंबर गलत तरीके से ले लिए, यानी कि घर में सरकारी नौकरी है फिर भी उन्होंने नंबर ले लिए। और दूसरा क्या है, देखो, याची को पिता माता की मृत्यु पर मिलने वाले अंक नहीं दिए गए, यानी कि कुछ कैंडिडेट है उनको मतलब फादरलेस के नंबर दे दिए, किसी को नहीं दिए। कुछ ऐसे हैं जिनको आ, क्या कहते हैं, घर में नौकरी है फिर भी नंबर दे दिए गए, यानी कि उनकी जांच नहीं हुई और उनको नंबर दे दिए। और ऐसे हैं सैकड़ों कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको नंबर मिले हुए हैं और वो नौकरी कर रहे हैं। तो उससे संबंधित किसी ने जाके कोर्ट में केस कर दिया है और अभी कोर्ट के जो है आदेश ये आ रहे हैं कि उस भर्ती की दोबारा से जांच हो। जैसे 2019 वाली क्लर्क की भर्ती है उसका रिजल्ट दोबारा से आया था, दोबारा जांच करके, तो उस तरीके से ही इस भर्ती में होने वाला है। तो आपकी जो भी राय आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, आपके मन में जो भी है HSSC के बारे में, तो वो आप ज़रूर कमेंट करें, क्या ये सही है या गलत है। क्योंकि दो दो तीन तीन साल बाद अगर कोई गलत तरीके से लगा है और उसको निकाला जा रहा है तो भी वो गलत है मेरे हिसाब से तो, क्योंकि HSSC की गलती है, उसने गलत तरीके से सेलेक्ट क्यों किया, उसकी जांच करनी चाहिए थी। और अगर उस टाइम नहीं जांच कर पाई तो अब क्या है उसका क्या औचित्य है। आप अपनी राय ज़रूर कमेंट करें। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।